दोस्तों, आपको पता ही है दुबई को दुनिया का सबसे यूनिक सिटी भी कहा जाता है, क्योंकि दुबई की एक आदत है कि वो कुछ भी करता है तो सबसे बड़ा या सबसे यूनिक करके दिखाता है। लेकिन सारी दुनिया की नज़र दुबई पे है कि वो आखिर इतना पैसा लाते कहाँ से है। ज़्यादातर लोग समझते हैं कि वो 99% पैसा पेट्रोलियम की वजह से आया है, जो कि ये बात बिल्कुल गलत है। पेट्रोलियम तो दुबई की आमदनी का लगभग 1% हिस्सा है। 1968 तक दुबई सिर्फ रेगिस्तान की तरह दिखता था, लेकिन फिर 1968 में ही दुबई में पेट्रोलियम की खोज हुई और फिर पैसों की बारिश होने लगी। साल 1990 में दुबई के बादशाह शेख मोहम्मद बिन राशिद ने सोचा कि पेट्रोलियम तो कुछ सालों बाद खत्म हो जाएगा, फिर क्या होगा। इन्हीं बातों से रातों की नींद उड़ गई थी। इन्होंने दुबई को तेल पर निर्भर न रहने के लिए दुबई को इन्वेस्टमेंट हब में बदल दिया। विदेशी कंपनियों को दुबई में इन्वेस्टमेंट करने के लिए दुबई को टैक्स फ्री इकोनॉमी बना दिया। फिर कुछ ही सालों में रियल एस्टेट मार्केट बहुत ही ज्यादा कामयाब हो गई और देखते ही देखते आलीशान बिल्डिंग और लग्जरी होटल बनने लगे। टूरिज्म से आया विदेशी पैसों ने दुबई को मालामाल कर दिया।
कुछ और जानना हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।